नमस्कार दोस्तों, यकीन रखना ईश्वर दूसरा दरवाजा खोले बिना पहला दरवाजा बंद नहीं करता। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 9 जनवरी दिन मंगलवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, आज मंगलवार है, बजरंगबली महाराज का दिन है। दोस्तों, कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 9 जनवरी 2024, दिन मंगलवार। आज की तिथि है त्रयोदशी। आज का नक्षत्र है ज्येष्ठ नक्षत्र। पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। दोस्तों, आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह सात बज के सत्रह मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम पांच बज के इकतालीस मिनट पे। दोस्तों, आज का शुभ समय है दोपहर बारह बज के सात मिनट से दोपहर बारह बज के उनचास मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का शुभ समय है सुबह दस बज के चालीस मिनट से सुबह ग्यारह बज के पच्चीस मिनट तक। दोस्तों, आज आपका लकी नंबर है आठ और लकी कलर है भूरा। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं, आशा कितनी भी छोटी हो लेकिन निराशा से बेहतर होती है, इसीलिए आशावादी बने। मुश्किल समय में सफल होने की उम्मीद बनाए रखेंगे तो काम करना थोड़ा आसान हो जाएगा। अगर सफलता की उम्मीद ही नहीं होगी तो सरल काम भी कठिन लगेगा। इसलिए आशा कितनी भी छोटी हो लेकिन निराशा से बेहतर होती है। इसलिए हालात कैसे भी हों दोस्तों, हमें हर स्थिति में सकारात्मक रहना चाहिए और उम्मीदें नहीं छोड़ना चाहिए।
जो व्यक्ति जितना ज्यादा स्वार्थी होता है वह उतना ज्यादा दुखी और अकेला होता है। स्वार्थ के बिना दूसरों की मदद करने वाले लोगों को हर जगह मान सम्मान और प्रेम मिलता है। दोस्तों, जब हम सफल होने की उम्मीद के साथ प्रयास करते रहते हैं तो एक दिन सफलता जरूर मिलती है। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, सिर्फ आप जानते हैं कि आपके लिए क्या बेहतर है, इसलिए मजबूत और स्पष्टवादी बने तथा फैसले तुरंत लें और उनके परिणामों का सामना करने के लिए भी तैयार रहें। और अगर आप छात्र हैं और विदेशों में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो घर की आर्थिक तंगी आज आपके माथे पर सिकन ला सकती है। दोस्तों, जितना आपने सोचा था आपका भाई उससे ज्यादा आपकी मदद करेगा। आज रोमांस आपके दिलो दिमाग पर छाया रहेगा। व्यावसायिक साझेदारी सहयोग करेंगे और आप साथ मिलकर टलते आ रहे कामों को पूरा कर सकते हैं। आपका कम्युनिकेशन और काम करने की क्षमता असरदार सिद्ध होगी। साथ ही कोई पुराना मित्र अपने साथ आपके जीवन साथी के पुराने यादगार किस्से लेकर आ सकते हैं। दोस्तों, आज का दिन आपके लिए एक के बाद एक खुशखबरी लेकर आने वाला है। आपको किसी काम के चलते अकस्मात यात्रा पर जाना पड़ सकता है जो आपके लिए लाभदायक रहेगी। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ किसी भजन कीर्तन व पूजा पाठ आदि में सम्मिलित हो सकते हैं। आपको कार्य क्षेत्र में किसी से बेवजह उलझने से बचना होगा, नहीं तो समस्याएं हो सकती है। नौकरी में यदि आप एक कोई भी बदलाव करना चाहते हैं नौकरी के क्षेत्र में लेकर, तो आपकी वह इच्छा पूरी हो सकती है और आपको कहीं बदलाव के लिए निम्न प्रस्ताव भी आ सकते हैं। दोस्तों, अपने धन, आभूषण या कीमती सामान का खास ख्याल रखें, क्योंकि आपके सितारों के अनुसार आज चोरी या नुकसान की संभावनाएं दिख रही हैं। कुछ समय निकाले, अपने दिल की सुने, उसके बाद ही कोई निर्णय ले। दोस्तों, आपके हर कार्य का आपके जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ेगा। नए रिश्ते या परियोजनाओं की शुरुआत भी हो सकती है। लक्ष्य निर्धारित करें और आत्मविश्वास के साथ इसकी ओर बढ़ें। सफलता आपकी हो। भाई बहन की परेशानियों को सुलझाने के लिए आज आप किसी यात्रा की योजना बना सकते हैं। इनमें आपका पार्टनर भी पूरा साथ देगा। इसके बदले में आपका स्वीट हार्ट आपसे केवल उसकी केयर की मांग करता है, इसीलिए उसका ध्यान रखें और उसकी केयर करें, उसकी हर संभव मदद करें और उसका साथ जीवन भर निभाएं।
समान विचारों वाले लोगों से बातचीत करें और अवसरों का लाभ उठाने का प्रयास करें। रोमांस और मोहब्बत भी आज आप पर मेहरबान है, क्योंकि खाली वक्त के लिए आपने कुछ खास कार्यक्रम बनाए हैं। रोमांस का मतलब केवल अपनी शारीरिक जरूरतों को पूरा करना ही नहीं, बल्कि अपने पार्टनर को हर संभव खुशी देना होता है। साथ ही आपको बताएं, इस समय लोग आपके बेहतरीन विचारों को सुनने जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं। आपको अब उनसे जो भी बात मनवानी है आप आसानी से मनवा सकते हैं। इसके लिए कोई कसर ना छोड़ें। अपने अधिकार जताने की प्रवृत्ति को नियंत्रण में रखें या आपके खिलाफ जा सकती है। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आज आपको अपने बुजुर्ग रिश्तेदार के स्वास्थ्य का ख्याल रखना होगा। आपके अन्य बातों में व्यस्त होने की संभावना है, जिसकी वजह से आप अपने साथी को समय नहीं दे पाएंगे, परंतु आपको अपने साथी से बहुमूल्य व्यवहारिक और भावनात्मक समर्थन मिलेगा। आपका साथी आज वित्तीय मामलों में भी आपकी मदद कर सकता है, इसलिए अपनी प्रशंसा दिखाना ना भूलें, चाहे वह एक लघु रूप में क्यों ना हो। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों यह समय अपने कार्य क्षेत्र को दिशा या बदलाव देने का उचित समय है। कुछ समय से आप अस्थिरता को महसूस कर रहे हैं। नए और जोश भर देने वाले अवसर आज आपके सामने आ सकते हैं और आपको आशावादी रहकर उन्हें पूरा करना होगा। दोस्तों, यह आपके कार्य क्षेत्र को पुनर्जीवित करने में मदद करेगा और आगे जाकर आपकी कार्य क्षेत्र संबंधी समस्याओं का निराकरण करने में आपकी सहायता करेगा, जो कि आपके स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल प्रभाव देगा। तो दोस्तों, ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।